अगर हम बात in spite of की करें तो इस वर्ट का मतलब होता है के बावजूद और इस वर्ट का इस्तिमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो गोइंग अगेंस्ट सम्थिंग और समवन किसी चीज के खेलाफ जाना या किसी आदमी के खेलाफ जाना जैसे माल नीजी अगर आपको कहना हो यानि तेज बारिश के बावजूद राजू खेलने जा रहा है यहां मैंने अपने सेंटेंसे बोला in spite of इस लिए इस वर्ट का सेंस है कि राजू किसी चीज के खेलाफ जा रहा है यानि तेज बारिश होने के बावजूद भी वह खेलने जा रहा है माल नीजी अगर आपको कहना हो राजू went out to play in spite of being warned इस सेंटेंस का मिनिंग है चेयतावनी दिये जाने के बावजूद भी राजू बाहर खेलने के लिए गया तो यहाँ इस सेंटेंस का सेंटेंस यह है कि यहाँ सबजिक्ट राजू किसी चीज के खेलाफ गया यानि going against something जैसा कि एकजापल में आप देख सकते हैं यहाँ राजू चेयतावनी पाने के बावजूद भी बाहर खेलने के लिए गया तो उमीद करता हूँ कि आपको पहला concept समझ में आया कि in spite of का मतलब होता है के बावजूद और इस word का इस्तमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो going against something किसी चीज के खेलाफ जाना अगर हम बात instead of के करें तो इस word का मतलब होता है के बजाए और इस word से opinion का पता चलता है यानि किसी इनसान का राय या ख्याल मालूम होता है जैसे माल लीजी अगर आपको कहना हो he went out to play instead of sitting idle तो इस sentence का मिनिंग है बेकार बैठने के बजाए वा खेलने के लिए बाहर गया यहाँ आप देख सकते हैं इस sentence में किसी चीज के खेलाफ जाना यानि going against something वाला sense नहीं है बलकि यहाँ किसी की राय की बात है कि खाली बैठने के बजाए वा बाहर खेलना पसंद किया या वा बाहर जाना पसंद किया माल लीजी अगर आपको कहना हो I like to work instead of going to watch movie यानि movie देखने जाने के बजाए मैं काम करना पसंद करता हूँ तो यहाँ इस sentence में एक opinion है यानि किसी इनसान का राय है कि वो ऐसा करने के बजाए ऐसा किया लेकिन इस sentence में किसी चीज के खिलाफ जाने का बिल्कुल sense नहीं यानि instead of बिल्कुल in spite of के जैसे नहीं है जैसा कि अब आप जान चुके हैं in spite of का मतलब होता है किसी चीज के खिलाफ जाना या किसी चीज के बिरुद्ध जाना